अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बना रही फ़िश कोफ्ता करी, जिसकी recipe मैं आपके साथ शेयर करूँगी। बहुत मज़े के, बहुत टेस्टी, मुंह में घुल जाने वाले ये fish ke kofte करी बनाना बहुत आसान है और बहुत मज़े के लगते हैं। बच्चे बड़े बूढ़े सबको पसंद आते हैं। आइए बिना टाइम वेस्ट करे इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो fish ke kofte करी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे वन के जी जितनी fish ली है, जिसे कि मैंने अच्छे से वॉश करके स्टेनर में रखा था। इसका पूरा पानी निकल गया है और fish जो है ना बहुत ही अच्छे से आपको वॉश करना है। तेल, आटे, नमक के साथ इसे अच्छे से वॉश कर लें। फिर नमक लगा के इसे मैरिनेट करके रख दें, नींबू वगैरह लगा करके। उसके बाद अब एक पैन लेंगे जिसमें कि हम थोड़ा सा ऑयल स्प्रेड करेंगे और इन मछलियों को हम इसमें slow fry medium to low flame में हम कर लेंगे। आप इन्हें बॉईल करके भी ले सकते हो, पर ये फ्राई करने में अंदर से अच्छे से पक जाती हैं। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल का इस्तेमाल करके इन्हें फ्राई कर लूँगी। आप चाहें तो इन्हें कवर करके भी फ्राई कर लें, जिससे कि अच्छे से अंदर से पक जाएँ। तो ये मैं इस तरह से पका रही हूँ और बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इन्हें बॉईल करके भी पका सकते हो, पर इसमें से क्या होता है ना, स्मेल नहीं रहता है, इसलिए मैं बॉईल वाला जो स्मेल आता है वो भी कभी कभी नहीं अच्छा लगता है। तो आप इस तरह से कर लें तो ज़्यादा बेटर होगा। तो मैंने यहाँ पे इस तरह से इन्हें फ्राई कर लिया है। आपको अक्सर देखते होंगे कि fish को फ्राई करते ही करते वो पक जाती हैं। मेन काम होता है इन्हें अच्छे से पकाना, जिससे कि हम इनके कांटे निकाल सकें। तो इन्हें हम अच्छे से पका लेंगे। इसके बाद जब ये पक जाएंगी, दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई हो जाएंगी, तो ये पक जाएंगी। तो दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं, ये अच्छे से पक गई हैं। फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और जब ये ठंडी हो जाएंगी तब इनके हम कांटे निकाल लेंगे। तो जब तक ये ठंडी हो रही हैं हम नेक्स्ट प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो यहाँ पे एक कढ़ाई में मैंने दो बड़े साइज़ की प्याज को, दरमियाने साइज़ की प्याज को मैंने स्लाइस में करके इसे पिंक होने तक फ्राई कर लेंगे। जब ये थोड़ी पिंक हो जाएंगी तो हम यहाँ पे कुछ मसाले भी ऐड करेंगे। तो आप देख सकते हो ये पिंक हो चुकी है। अब यहाँ पे हम ऐड करेंगे दो हरी मिर्च, वन टीस्पून जितना भर के शाही ज़ीरा, वन टीस्पून काली मिर्च और पाँच से छः मैंने यहाँ पे बादाम का इस्तेमाल किया है। बादाम की जगह आप काजू या फिर वाटरमेलन सीड्स यानी कि तरबूज के बीज का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और इसे हम पिंक होने तक फ्राई कर लेंगे। बादाम से जो करी है ना बहुत ही लाजवाब बनती है। कोई भी करी में बहुत ही अलग फ्लेवर आता है, बहुत ही ज़्यादा सौंधा फ्लेवर आता है। अब सारी चीज़ों को हम एक कटोरी में या फिर एक प्लेट में इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तो इसे हम इसका फ़ाइन पेस्ट बना करके रख लेंगे। तो यहाँ पे हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो अब यहाँ पे हमारी मछलियाँ जो है ना वो ठंडी हो चुकी हैं। तो यहाँ पे हम सारे कांटे इनके निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हो किस तरह से हमें कांटे निकालना है। आप एहतियात के साथ पूरे कांटे निकालेंगे तो बहुत आसान होता है मछली का कांटा निकालना, लेकिन आपने लापरवाही करी तो फिर आपको काफ़ी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। तो इस तरह से आप अपने हिसाब से बस समझ लें कि आपको किस तरह से कांटे निकालने हैं।
पर मैं आपको बता देती हूँ कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि आपको किस तरह से कांटे निकालने हैं। जो बीच का कांटा होता है वही मेन कांटा होता है, वो टूटने ना पाए। अगर वो टूट गया तो फिर आपको एक एक पीसेस में से कांटे निकालने पड़ेंगे। अगर वो नहीं टूटता है तो पीस के अंदर कोई कांटा नहीं है, आपको नहीं निकालना पड़ेगा। तो इस तरह से मैंने सारे कांटे निकाल लिए हैं। अब हम पहले इसे मैश कर लेंगे। इसलिए पहले मैश करेंगे कि जब मैश करेंगे तो जो इसमें कांटे होंगे वो हमें मिल जाएंगे। तो इस तरह से हम मैश करेंगे, बीच बीच में जो हमें थोड़े बहुत कांटे मिलते जाएंगे उन्हें हम निकाल लेंगे। वैसे तो बीच में से ज़्यादा कांटा नहीं मिल रहा है क्योंकि मैंने बहुत ही अच्छे से कांटे निकाला है। बहुत आसान है इसे निकालना, बस आपको थोड़ा सा ध्यान देना होता है। इस तरह से आप मैश करके जब करेंगे तो सारे कांटे आपको मिल जाएंगे। अगर आपने पहले मसाला ऐड कर दिया तो फिर आपको मालूम नहीं पड़ेगा, इसलिए आपको पहले कांटे निकाल लेने, उसके बाद हम इसमें मसाले ऐड करेंगे।
तो यहाँ
यहाँ पे सबसे पहला हमारा मसाला जाएगा अदरक, लहसुन और हरी मिर्च, जो कि मैंने बारीक कुटा हुआ लिया है। इसी के साथ क्वार्टर टेबल स्पून जितना धनिया, ज़ीरा और सौंफ का पाउडर, होममेड चाट मसाला यानी कि। और इसी के साथ मैंने यहाँ पे गरम मसाला लिया है, चिली फ्लेक्स यानी कुटा हुआ मिर्च लिया है, नमक लिया है और अजवाइन, काली मिर्च और ज़ीरे का पाउडर जिसमें कि थोड़ा सा काला नमक भी ऐड है वो भी लिया है। जब ये सारे मसाले हो जाएं तो इसे बाइंडिंग के लिए मैंने आटे का इस्तेमाल किया है, जो कि आप यहाँ पे बेसन का इस्तेमाल भी कर सकते हो या फिर आप रेगुलर जो आटा जिससे रोटी बनती है उसे भी आप इस्तेमाल में ले सकते हो। धनिया पत्ती ऐड करेंगे बारीक कट किया हुआ और इसमें एक अच्छा सा मिक्स देंगे। इसे आपको थोड़ी देर गूंदना है, जैसे आटा गूंदते हैं ना उस तरह से, जिससे कि जो आटा की मैंने बाइंडिंग लगाई है वो अच्छे से स्मूथ हो जाए। तो आटे को जैसे गूंदते हैं थोड़ी देर इसे हमें गूंद लेना है। मैंने हल्दी पाउडर का इस्तेमाल भूल गई थी, मैं यहाँ पे हल्दी पाउडर मिक्स कर लेती हूँ जिससे कि बहुत अच्छा सा कलर भी आ जाता है। और मैं यहाँ पे अच्छे से गूंद ली हूँ, आप देख सकते हो। अब इसके हमें अपने हिसाब से अपने हिसाब से शेप तैयार करने, तो मैं यहाँ पे कोफ्ते का शेप दूंगी। आप इसके कबाब भी बना करके फ्राई कर सकते हो। सेम होता है जो कि कोफ्ते का होता है वही इसका कबाब का भी होता है। कबाब आप इसे इस तरह से चिपटा बनाएंगे तो ये कबाब हो जाएगा। इसे आप स्लो फ्राई करके सर्व करें, बहुत मज़े का बनता है। मेरे चैनल में अपलोडेड है इसका भी वीडियो, आप वहां से देख सकते हैं। अभी मैं फ़िलहाल कोफ्ता बना रही हूँ तो मैं यहाँ पे सारे कोफ्तों को तैयार करूँगी। तो मैं यहाँ पे वन बाई वन करके स्मूथ सा कोफ्ता बनाऊँगी। तो मैंने आप देख सकते हो अपने हिसाब से, आप छोटा या बड़ा अपने हिसाब से बना सकते हैं। मैं दरमियाने साइज़ का कोफ्ता बना रही हूँ जो कि आप देख सकते हैं, बहुत छोटा भी नहीं है और बहुत बड़ा भी नहीं है। बहुत छोटे कोफ्ते भी नहीं अच्छे लगते हैं, तो मैंने यहाँ पे थोड़े थोड़ा बड़ा साइज़ का ही कोफ्ता बनाया है और सारे सेम साइज़ के मैंने कोफ्ते बना कर चलते हैं नेक्स्ट स्टेप के तरफ। तो यहाँ पे हम इन्हें डीप फ्राई करना है, जिसके लिए मैंने पहले से ऑयल को प्रीहीट कर लिया। वन बाई वन करके हम इनके अंदर ड्रॉप कर देंगे, यानी ऑयल के अंदर ड्रॉप कर देंगे।
क्योंकि इन्हें हमें जितने आसानी से फ्राई हो सकेंगे उतने हम ड्रॉप करेंगे। और आप देख सकते हो अच्छा सा प्यारा सा कलर आने तक, चारों तरफ से गोल्डन होने तक हमें एहतियात के साथ इन्हें फ्राई कर लेना। आप लुकिंग देख सकते हो बहुत ज़बरदस्त है। इन्हें आप चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हो। दूसरा बैच भी सेम मेथड के साथ हम इन्हें फ्राई कर लेंगे और बहुत ही ज़्यादा लजीज बने हैं ये, बहुत टेस्टी बने हैं। लुकिंग भी इतनी ज़बरदस्त है कि देखते ही मुंह में पानी आ जाएगा। जो नहीं भी खाते हैं ना वो इन कोफ्तों को खाने के लिए बिल्कुल मना नहीं करेंगे, मांग मांग कर खाएंगे। एक बार ज़रूर से बना कर देखें तो बच्चों के लिए बहुत बढ़िया ऑप्शन है। जितने थे फ्राई हो चुके हैं, चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो जिस कढ़ाई में मैंने प्याज को बादाम वगैरह को फ्राई करके लिया था उसी सेम कढ़ाई में हम फ्लेम को ऑन करने से पहले हम यहाँ पे प्याज को प्याज का जो पेस्ट है तीन से चार मैंने यहाँ पे नॉर्मल साइज़ की प्याज का पेस्ट बना लिया है। जब इनका कच्चापन ख़त्म हो जाएगा जब तक हम फ्राई करेंगे, जब इसका थोड़ा कच्चापन ख़त्म होने यानी जब पिंक होना स्टार्ट हो जाए तो यहाँ पे हम अदरक और लहसुन का पेस्ट अपने हिसाब से जितना हम ऐड करते हैं, यानी कि मैं यहाँ पे वन टेबल स्पून जितना प्याज का लहसुन और अदरक का पेस्ट ऐड करके इसे गोल्डन होने तक दोनों चीज़ों को फ्राई कर लेना है। गोल्डन होने तक इनका जो कच्चापन है ना वो ख़त्म हो जाता है। तो इस पेस्ट में बिल्कुल भी कच्चापन ना रहे जब तक आपको फ्राई करना है। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे बेसिक मसाले पाउडर, वही मसाले जो हमारे घर में हर सब्ज़ी हर मसालों के साथ ऐड होते हैं, जिसमें कि वन टेबल स्पून जितना भर करके धनिया पाउडर है, वन टीस्पून हल्दी पाउडर अपने टेस्ट के हिसाब से, लाल मिर्च अपने टेस्ट के हिसाब से, नमक और वन टीस्पून से कम गरम मसाला यहाँ पे ऐड करेंगे।
वही
गरम मसाला आप अपने हिसाब से ऐड कर लें, पर आपको ज़्यादा गरम मसाला कहीं भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं होती है अगर आप बेहतरीन खाना बनाते हो। इसी के साथ इसमें हम वो पेस्ट ऐड करेंगे जो कि मैंने प्याज वगैरह में पेस्ट ऐड बनाया था, प्याज और फ्राई बादाम वगैरह फ्राई करके बनाए थे, वो पेस्ट हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे और इसे थोड़ी देर के लिए और फ्राई करेंगे, क्योंकि सारी चीज़ें हमारी अब मसाले हमें ज़्यादा फ्राई नहीं करने हैं। मेन होता है अदरक लहसुन का पेस्ट और प्याज का पेस्ट को फ्राई करना। अगर वो अच्छे से फ्राई हो गए हैं, बस आपको थोड़ा ही टाइम लगने वाला है, इसे बस पाँच मिनट के लिए हम और फ्राई करेंगे और बहुत ही अच्छी सी और भुनी वाली खुशबू आने लगी हैं। तो आपको एक बात और बताती चलूँ, मैं तेल का बहुत ही कम इस्तेमाल करती हूँ, यानी ऑयल में कम यूज़ करती हूँ। अगर आपको ऑयल ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा सा ऑयल यहाँ पे ऐड कर लें, या फिर कोई घर में गेस्ट आए तो आप ज़्यादा ऑयल ऐड कर सकते हैं। मैं बस इतना ही ऑयल ऐड करती हूँ, ये ज़्यादा से ज़्यादा है मेरे लिए। कम से कम आप लोग भी तेल इस्तेमाल किया करें। तो यहाँ पे मैंने कम तेल का इस्तेमाल किया है और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसकी थोड़ी सी लूज़ ग्रेवी बनाएंगे। उसके बाद इसे कवर करके ऑयल को ऊपर आने तक हम यहाँ पे इसे पका लेंगे। आप देख सकते हो थोड़ा ये गाढ़ा भी हो चुका है और आप कंसिस्टेंसी आप इसकी देख सकते हो। आपको बस कोफ्ते की कंसिस्टेंसी ना यही रखनी है, आपको ज़्यादा लूज़ ग्रेवी या ज़्यादा लूज़ आपको करी इसकी नहीं बनानी है। तो अब हम अपने फ्राइड कोफ्ते यहाँ पर ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसे बस थोड़ी देर के लिए पका लें या फिर ना भी पकाएं तब भी चलेगा। सिंपली बस वन बॉयल आने के बाद इसे ऑफ़ कर दें, यानी फ्लेम को ऑफ़ कर दें और इसे धनिया से गार्निश करें। बहुत ही थोड़ी धनिया का इस्तेमाल करें, सिर्फ गार्निशिंग के लिए, क्योंकि धनिया का फ्लेवर यहाँ पे उतना मस्त नहीं लगेगा। अब हम यहाँ पे इसे टेक आउट करते हैं तो आप देख सकते हो इनकी लुकिंग जो है ना बहुत ही ज़बरदस्त है। अगर आपने इसे किसी गेस्ट के लिए बनाया तो रियली आपकी बहुत ही तारीफ़ होने वाली है और आपकी तारीफ़ हो भी क्यों ना, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा मज़े के बने हैं। अगर आपने स्टेप बाय स्टेप इन्हें फॉलो किया तो आपके कोफ्ता करी इतने लाजवाब बनेंगे कि आप भी खाकर इन्हें चौंक जाएंगे और तारीफ़ें हमारी करेंगे। तो मेरे कहने से आप इसे एक बार ज़रूर से ट्राई करें, बहुत मज़े के बनते हैं और बहुत आसान भी है। अगर आपने सही से पूरा वीडियो देखा है तो आपको बनाना बहुत आसान होगा और लाजवाब और लजीज बहुत बनते हैं। तो मैं आपको दिखा देती हूँ कि अंदर से इनकी लुकिंग क्या है और इनकी जो ग्रेवी है ना उसकी थिकनेस, उसकी सॉफ्टनेस और स्मूथनेस और जो ये कोफ्ते ना बिल्कुल मलाई जैसे, ग्रेवी का टेस्ट भी मलाई जैसा है, बहुत टेस्टी, बहुत यमी। तो एक बार ट्राई करना बनता है, जब भी ट्राई करिएगा फीडबैक दीजिएगा, ये वीडियो कैसा लगा है, ये recipe आपको कैसी लगी कमेंट्स में प्लीज़ ज़रूर से बताइएगा। और अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर दें वीडियो को, और अगर सारी रेसिपीज अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इससे क्या होगा कि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। Thank you for watching, take care, bye, अल्लाह हाफिज़।